हेलो स्टूडेंट, आज की वीडियो ये थोड़ी सी हो सकती है कि लंबी हो जाए। हम पूरा du का एक प्रोसीजर या du का पूरा खेल क्या होता है, du का क्या जंजाल है, चाहे रेगुलर का बच्चा हो, चाहे sol का बच्चा हो, चाहे आपका नॉन कॉलेज का बच्चा हो, किसी भी तरीके का du में पढ़ता है तो उसका पूरा का पूरा एक क्या सिस्टम है उसको समझेंगे, ठीक है ना। और अभी आपने एडमिशन लिया है, सारी बातों पे हम डिस्कस करने वाले हैं इस पे। तो एक एक करके किन किन बातों पे डिस्कस करेंगे कि हमें पास होने के लिए क्या क्राइटेरिया है, हमें कैसे सब्जेक्ट्स होंगे, एग्जाम कब होंगे, रिजल्ट कब होंगे, एडमिशन कब होते हैं, हमारे नए सब्जेक्ट में क्या फीस देने हैं या नहीं देने, ईच एंड एवरीथिंग पे हम बात करेंगे। तो du का फंडा देखो, दिल्ली यूनिवर्सिटी, जैसे ही आप du के अंदर जाते हो, हमारे देश का मान के चलो एक बहुत फेमस और रेपुटेटेड यूनिवर्सिटी है, दैट इज du, जिसको हम दिल्ली यूनिवर्सिटी के नाम से जानते हैं। दिल्ली यूनिवर्सिटी ने सबसे पहले हाल ही फिलहाल में जो है अपने कोर्स को बदला है। अब सेकंड ईयर है, पिछले साल ही बदला था, जिसको उन्होंने दिया था न्यू सिलेबस में, और उनका नाम दिया था न्यू सिलेबस जो होगा वो एज पर अकॉर्डिंग एनईपी के अकॉर्डिंग होगा। एनईपी क्या है सर? नेशनल एजुकेशन पॉलिसी, कुछ बोलते हैं न्यू एजुकेशन पॉलिसी। आपने देखा था कि न्यू एजुकेशन पॉलिसी में बहुत सारी चीजें बेनिफिट होने वाली है। तो सर एनईपी के अकॉर्डिंग, तो हम जो सिलेबस पढ़ने वाले हैं सर अकॉर्डिंग टू एनईपी पढ़ेंगे। अब कुछ बच्चों के मन में मानना है कि हमारा ग्रेजुएशन अब तो चार साल का हो चुका है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, ग्रेजुएशन अभी थ्री ईयर का ही है। हम सभी बातों को क्लियरिटी के साथ पढ़ेंगे। सर कैसे कैसे होता है? नॉर्मली हमारे लाइफ के अंदर ना तीन साल होते हैं। एक होता है हमारा सर क्या, फर्स्ट ईयर, आप सभी ने सुना होगा, आपके जो सीनियर होंगे, ब्रदर होंगे, सिस्टर होंगे, उन्होंने फर्स्ट ईयर पढ़ा होगा। फिर आपका आएगा सर सेकेंड ईयर, फिर आपका आएगा थर्ड ईयर, और थर्ड ईयर को ना हम कई बार से फाइनल ईयर भी बोल देते हैं। ये कोई भी बच्चा दे सकता है, बीए का हो, bcom का हो, प्रोसीजर सेम ही है, ठीक है ना। अब अगर मैं फर्स्ट ईयर की बात करूं तो नाउ आज के टाइम पे थोड़ा सा ट्रेंड चेंज हो चुका है। और ट्रेंड क्या चेंज हुआ है कि सर du वाले ना फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर को पहले साल में एक बार एग्जाम हुआ करता था, अब उन्होंने बोला अब एक बार में मजा नहीं आ रहा, अब दो बार लेंगे। तो अब साल में दो बार पेपर होगा आपका, ठीक है ना, साल में दो बार। दैट इज एक तो होने वाला है आपका दिसंबर में और एक होने वाला है आपका जून जुलाई में, जून या फिर जुलाई। यानी सर अगर मैं बात करूं कि आप अगर एक साल की बात करें, फर्स्ट ईयर की बात कर लेते हैं हम, तो फर्स्ट ईयर में आपके दो बार पेपर हो जाएंगे। सेम सिनेरियो रहने वाला है सर कहां पे, अगर आप सेकंड ईयर में जाते हो तो सेकंड ईयर में भी आपके दो बार पेपर होंगे।
सेम सिनेरियो आप फाइनल ईयर में जाते हो तो फाइनल ईयर में भी दो बार पेपर होंगे। तो अल्टीमेटली जब आपका पहला पेपर होगा ना दिसंबर में, तो इसको हम हम बोलते हैं सेमेस्टर वन, जिसको मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख रहा हूँ सेमेस्टर वन। जो दूसरा पेपर होगा इसको हम बोलते हैं सेमेस्टर नंबर टू, ठीक है ना। पहला पेपर सेमेस्टर नंबर वन, हम थोड़ा सा ज्यादा डिटेल में लेके चलेंगे वीडियो को, और दूसरे को हम बोलेंगे semester number two. Sir semester one और सेमेस्टर टू, du ने डिसाइड कुछ ऐसा पैटर्न किया है। मैं स्पेशली bcom के बारे में बताऊं तो bcom के अंदर यहां पे आपको ना सात सब्जेक्ट दिए गए हैं, सेवन सब्जेक्ट। अरे ये क्या सब्जेक्ट लिख दिया मैंने, सब्जेक्ट सेवन सब्जेक्ट दिया गया है, और दूसरे में भी आपको दिया गया है सेवन सब्जेक्ट। अब देखिए कई बार हमारे मन में रहता है कि हमने फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म पढ़ा है, तो फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म में हमारे मन में आइडिया क्या आता है, यार फर्स्ट टर्म में आधा पढ़ लिया, सेकंड टर्म में पूरा आ जाएगा। यहाँ ऐसा नहीं है, आपको जो भी सिनेरियो दिया गया है आपका जो सेमेस्टर वन में उसमें पूरा सिलेबस आएगा, कंप्लीट आएगा। सेमेस्टर टू में पूरी सिलेबस ही बदल देंगे, वो दूसरा सब्जेक्ट पढ़ना होगा, नई बुक से पढ़ना होगा, ठीक है। सर सात सब्जेक्ट को जो du ने डिजाइन किया हुआ है कुछ, हर बार को मैं एक बार डिटेल में बताऊंगा, हर बार वही रहेगा। सात सब्जेक्ट को जो डिजाइन किया है इसके अंदर बोला भी है सात सब्जेक्ट में से ना हम मेनली तीन सब्जेक्ट हम रखने वाले हैं कोर सब्जेक्ट, और बाकी के चार सब्जेक्ट जो होंगे ना वो भाई कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करेगा, जिसके अंदर इलेक्टिव है, जेनरिक है और अलग-अलग नाम से दिया हुआ है। तो हम तीन सब्जेक्ट की बात करेंगे, ठीक है ना, चाहे बच्चा प्रोग्राम का हो, चाहे बच्चा नॉन का हो, चाहे बच्चा एसओएल का हो। तो तीन सब्जेक्ट जो है कोर, कोर का मतलब तीन सब्जेक्ट तो हर बच्चों को मिलेगा, लेकिन जो बाकी के चार सब्जेक्ट है वो कॉलेज टू कॉलेज भी डिपेंड करेगा और एसओएल और नॉन कॉलेज भी डिपेंड करने वाला है। जैसे मैं बात करूं सेमेस्टर वन, क्योंकि अभी आप सेमेस्टर वन वाले जब ज्यादा बच्चे इंटरेस्टेड होंगे तो सेमेस्टर वन, यहाँ पे तीन सब्जेक्ट आपके कौन-कौन से कोर आ जाएंगे, मैं सारे सेमेस्टर का एक तरीके से बता ही दूंगा। यहाँ पे जो कोर सब्जेक्ट आ जाएगा नंबर वन, एक आ जाएगा फाइनेंशियल अकाउंट जिसे मैं एफए लिख रहा हूं, दूसरा आ जाएगा आपका बॉम्ब बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट जिसे बीएसटी के नाम से जानते हैं, तीसरा आ जाएगा आपका लॉ, इंडस्ट्री बिजनेस लॉ। ये सब्जेक्ट तो भैया सभी के पास होने वाला है, सभी के पास, कोई भी बड़ा हो छोटा हो कोई भी हो। मैं थोड़ा सा अलग-अलग कर रहा हूं, आप ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा ना, सेमेस्टर वन टू थ्री ऐसे कर देते हैं स्पेस की कमी के कारण। ये ये तीन सब्जेक्ट भाई साहब आपके कंपलसरी हैं, इसके कोर सब्जेक्ट का नाम दिया गया, ठीक है ना। अब सर ऑप्शन में क्या रहेगा, ऑप्शन में आपको बहुत सारे सब्जेक्ट्स दे दिए जाते हैं, जैसे आपका हिंदी।
जैसे आपका इकोनॉमिक्स, जैसे आपका ईवीएस, जैसे आपका इंग्लिश, जैसे आपका भारतीय परंपरा, हिस्ट्री, पॉलिटिकल, बड़े सारे सब्जेक्ट हैं। तो उन सारे सब्जेक्ट को नहीं लिख सकते, वो बच्चे अपने अकॉर्डिंगली और कॉलेज के हिसाब से ले लेते हैं जो उनको ईजीएस्ट लगता है। म्यूजिक वगैरह बहुत सारी चीजें दे रखा है। तो ऐसे करके आपका सेमेस्टर वन खत्म हो जाएगा, दैट इज आपका दिसंबर। दिसंबर मैं इसलिए कह रहा हूं, दिसंबर में आपके एग्जाम वाले डेट, ये जो डेट लिखे ना मैंने, वो दिसंबर का मतलब है आपके इन टाइम पे एग्जाम हो जाएंगे, ठीक है। स्टार्ट तो आपका अभी अगस्त सितंबर से कॉलेज स्टार्ट हो गए हैं आपके, सितंबर से लेके दिसंबर में आपके एग्जाम होंगे। तो अल्टीमेटली आप मान के चलो सेमेस्टर वन के लिए आपको जो है ना सबसे कम टाइम मिलता है, जैसे नौ सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर में पेपर ही है तो थ्री मंथ मिलते हैं पढ़ने के लिए। और सर सात सब्जेक्ट है, हम ट्वेल्थ क्लास के अंदर पढ़ते थे पांच सब्जेक्ट पूरे साल में, अब सात सब्जेक्ट तीन महीने में। बहुत बड़ा ये थोड़ा सा ऐसा है कि आपको <clears throat> देखना पड़ेगा, ठीक है। अब आप दिसंबर में पेपर देने के बाद आपको चार से पांच महीने मिल जाते हैं, क्योंकि आपका दिसंबर में पेपर खत्म होता है, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, पांच महीने तो मिनिमम मिलेंगे। अब सेमेस्टर टू की बात कर लो सर, इसके अंदर भी कहानी वही है, जितने भी सेमेस्टर हैं आपके कितने सब्जेक्ट होंगे, सात सब्जेक्ट होंगे। अब सात सब्जेक्ट के अंदर दो ही बात होगा, कुछ कोर होंगे और बाकी ऑप्शन होगा। सर कोर में अगेन तीन सब्जेक्ट दे देंगे वो, कौन कौन सा, एक होगा कॉर्पोरेट अकाउंट जो सबके पास होगा, एक होगा एचआरएम ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट, और एक होगा कंपनी लॉ। हर बच्चे के पास होने वाला है ये सब्जेक्ट, ठीक है ना, ये सब्जेक्ट तो हर बच्चे के पास होगा, ध्यान रखिए। अदर में अगेन उनका कॉलेज टू कॉलेज डिपेंड करेगा, तो मैं इसको ज्यादा एक्सप्लेनेशन नहीं देना चाहता। कब एग्जाम हो जाएगा सर? जुलाई में, पांच महीने आपको पढ़ने के लिए मिलेंगे। जैसे ही आप ये दोनों पेपर कर लेते हैं, थोड़ा सा मेस्ड अप हो गया है, इसको थोड़ा सा और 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 सेपरेट ले चलते हैं। चलो जी, चलो इसको इधर कर देते हैं तीसरे सेमेस्टर को। जैसे ही आप ये सारे के सारे सब्जेक्ट पढ़ लेते हैं, आप पहुंच जाते हैं सर कहाँ, आप पहुंच जाते हैं दूसरे ईयर में, सेकंड ईयर में, ठीक है ना, फर्स्ट ईयर पास, सेकंड। अब सर क्वेश्चन आता है, रेज होता है, सर पास होने के लिए क्राइटेरिया क्या है? du के अंदर जो मार्कशीट आपको मिलेगा ना, इस मार्कशीट के अंदर आपको कभी भी मार्क्स नहीं गिवन होंगे, ठीक है, ग्रेड दिया जाएगा, जिसको हम एसजीपीए के नाम से भी जानते हैं। अगर आपके चार यानी चालीस नंबर मान के चलो, चार नंबर है तो आप पास हो, सॉरी, अगर आपके चार से कम नंबर है, चार से कम नंबर है, मान लेते हैं आपके चार नंबर का इन द सेंस चालीस नंबर से कम उनतालीस भी है, तो du आपको जीरो ही देगा। उनका कहना है जब आप फेल ही हो गए तो उसमें मार्क्स पंद्रह सोलह अठारह देके क्या फायदा, उसके अंदर क्या हो जाएगा, जीरो मार्क्स दिखेगा, ठीक है। सर सेमेस्टर वन में आप सारे सब्जेक्ट में भी फेल हो जाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप सेमेस्टर टू में प्रमोट ऑटोमेटिकली हो जाओगे, ये सिस्टम है। सेमेस्टर वन में आप सारे सब्जेक्ट में भी पास नहीं होते या पेपर ही नहीं दिया किसी बच्चे ने, तो सेमेस्टर टू में आप ऑटोमेटिकली प्रमोट हो जाओगे, इस बात को ध्यान रखिएगा। अब कुछ बच्चों के क्या करते हैं कि सारे सब्जेक्ट में पास हो गए तो ऑटोमेटिकली टू में तो जाएंगे ही, कुछ बच्चे कुछ सब्जेक्ट में पास हुए कुछ में नहीं हुए, तब भी वो टू में चले जाएंगे, ठीक है ना। सर रिजल्ट कब आएगा? अब ये नंबर तो बता दिया, रिजल्ट जो रेगुलर कॉलेज का रिजल्ट है आपको वन मंथ आफ्टर आ जाता है, लेकिन sol का रिजल्ट का जैसे आपने दिया है अभी दिसंबर में पेपर, तो मान के चलो आपका जून एग्जाम जब होगा ना सेकेंड सेमेस्टर, तो जून के आसपास चार से पांच महीने लेते हैं वो टाइम, उनका थोड़ा सा डिले रहता है रिजल्ट का, ठीक है। अब एनईपी का क्या फायदा है सर? यस, ये, ये जो न्यू सब्जेक्ट आए क्या फायदा है? मान लो आपने फर्स्ट ईयर sol से पढ़ा, sol से पढ़ने के बाद आपका मन करता है सर अब मुझे ना रेगुलर कर लेना चाहिए, क्योंकि sol से तो कर लिया अब रेगुलर नहीं करा, आप पछता रहे हैं, तो आप रेगुलर कॉलेज में जा सकते हो। अच्छे मार्क्स से कॉलेज से बात करना पड़ेगा, प्रिंसिपल से आप पहुंच जाओगे। इसके ऊपर मैं प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। कोई बच्चा रेगुलर में है तो रेगुलर से कहाँ आ सकता है, sol में, लेकिन कंडीशन ये है पूरे साल आप पास होइए फिर जाइए अगले सेमेस्टर में, ठीक है। ये रिजल्ट का क्राइटेरिया है। तो ये पूरा का पूरा हमारा कौन सा है, ईयर वन। इसमें हमने क्या-क्या कवर कर लिया, हमारे ईयर वन में कितने सेमेस्टर हैं, दो, ईयर टू में कितने हो गए, तीन और चार। ईयर, जैसे कि मैं ईयर टू के अंदर बात करूं तो यहाँ पे सेमेस्टर कौन सा आ जाएगा सर, सेमेस्टर तीन, सेमेस्टर चार, और यहाँ पे कौन सा आ जाएगा सर, सेमेस्टर पांच, और आगे हमारा सेमेस्टर छह। ये क्या आ गए हमारे ईयर आ गए, मतलब इस तरीके से चलेगा, ठीक है। अगर जो बच्चा ईयर सेमेस्टर थ्री में क्या सब्जेक्ट है, इसके अंदर भी अगेन सेवन सब्जेक्ट है, सेवन सब्जेक्ट है, सब में सेवन सेवन सब्जेक्ट रखा है, तीन सब्जेक्ट कंपलसरी और बाकी के तीन कंपलसरी नहीं है। मैं वैसे बता देता हूँ, इसमें तीन कंपलसरी कौन सा है सेमेस्टर तीन में तो अभी बच्चे पढ़ ही रहे हैं हमारे पास, एक एफएम कंपलसरी है, एक प्रिंसिपल ऑफ मार्केटिंग कंपलसरी है, और एक बिजनेस मैथ्स और किसी में स्टैट्स है, वो, अ, ऑनर्स प्रोग्राम के बीच में डिफरेंस है, ठीक है ना। सेमेस्टर चार में जो बच्चे जाएंगे, मैं पहले बता देता हूँ क्या होगा, उनके पास कॉस्ट अकाउंटिंग होगा, मैनेजमेंट, अ, कॉस्ट अकाउंटिंग होगा, और, और भी एक दो सब्जेक्ट्स हैं उसके अंदर, कोर सब्जेक्ट में कॉस्ट अकाउंटिंग रहने वाला है उनका। इसके बाद आप सेकंड थर्ड ईयर, अ, एक मिस्टेक हो गया और मिस्टेक ये कर दिया मैंने, चलो।
मैं इसको ना थर्ड ईयर कर देता हूँ, सही हो जाएगा। सिर्फ यहाँ पे तीन लगाना है, आर डी करना है, ठीक है, क्योंकि मैंने वहां से डेटा उठाया तो ऐसे ही रह गया वो। इसको कर देते हैं सेकेंड ईयर, क्लियर। चलिए ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा हमारा सिनेरियो था। क्या था, मैं दोबारा से कंक्लूड करना चाहता हूँ। आपके सेमेस्टर वन होते हैं, फिर सेमेस्टर टू होता है। एक साल में दो पेपर होते हैं, एक सेमेस्टर में सात पेपर, दूसरे सेमेस्टर में सात पेपर। फिर होता है सेमेस्टर थ्री, सेमेस्टर फोर और फिर semester five, semester six. Tenure fix रहता है कि इस इस टाइम पे लेंगे। अब मुद्दे की बात आती है, सर कोई बच्चा अगर सेमेस्टर वन का पेपर नहीं देता या किसी पेपर में फेल हो जाता है, तो जिस बच्चों ने सेमेस्टर वन का पेपर नहीं दिया या किसी सेमेस्टर में फेल हो गया, उसको देना पड़ेगा अब सेमेस्टर थ्री के साथ। ये ओड इवन लेके चलते हैं। अगर सेमेस्टर वन में आप पास नहीं हुए तो सेमेस्टर जब थ्री में जाएंगे तो थ्री के तो पेपर देने ही है, वन में जितने पेपर रह गए वो भी देने पड़ेंगे। आपको डिग्री तब तक अलॉट नहीं किया जाएगा जब तक सारे पेपर आपके पास नहीं हो जाते। कितने हो गए, छह सेमेस्टर हो गए, सात, एक सेमेस्टर में तो बयालीस पेपर आपको पूरे पास करने पड़ेंगे। du फेल तो नहीं कर रहा, लेकिन हाँ ये जरूर कह रहा है कि बयालीस पेपर पास करोगे तभी आपको दिया जाएगा, आपको सर्टिफिकेट, डिग्री, डिग्री दिया जाएगा, ठीक है। तो अगर सेमेस्टर वन में कोई बच्चा रह जाता है तो पता है किसमें देगा, सेमेस्टर तीन में। मान लो सेमेस्टर तीन और वन में भी कोई बच्चा किसी किसी पेपर में रह जाता है तो वो कब देगा, सेमेस्टर पांच में देगा। तो एक तीन पांच। और अगर कोई बच्चा सेमेस्टर टू के अंदर रह जाता है तो वो कब देगा, सेमेस्टर चार में। और फिर भी चार में या फिर दो में किसी में भी रह गया तो देगा सेमेस्टर छह में। तो ऐसे चलता है आपका पेपर। जो बैकलॉग होता है ना उसको हम बोलते हैं ई आर। ई आर का मतलब होता है एसेंशियल रिपीट, क्या आप उसमें पास नहीं हो पाए, आपको ये एग्जाम दोबारा देना पड़ेगा। तो एसेंशियल रिपीट या बैकलॉग भी कहते हैं कुछ बच्चे, तो बैकलॉग कह लो, एसेंशियल रिपीट कह लो, ये कंटिन्यू चलता रहता है। और du के अंदर बहुत बच्चों की ई आर आ जाती है सिर्फ एक वजह से, क्योंकि ये लापरवाही करते हैं, या फिर ऐसा होता है ना कभी फर्स्ट ईयर में गए हैं, थोड़ा सा एनवायरनमेंट बनने दो, कॉलेज के अंदर थोड़ा माहौल तो बनने दो, पढ़ लेंगे यार, अब बारहवीं तक तो बहुत मेहनत करी है। नहीं सर, वो गलत आपकी थोड़ी सी थिंकिंग हो जाती है। बारहवीं तक आपने कुछ भी पढ़ाई करी हो, अब आपको तो मेन स्टडी करनी है, मेजरली अब आपको स्टडी करनी होगी। यकीन मानना, अगर आपने कॉलेज बहुत अच्छे से पढ़ाई कर ली ना, तो ट्रस्ट करो आप C A, C S, C F A, कोई भी कोर्स दुनिया को, एम बी ए बड़े स्मूथली कर लोगे, किसी की जरूरत नहीं है, आप आगे निकल जाओगे। सबसे बिगेस्ट मिस्टेक करते हैं हम, कॉलेज को लाइटली लेते हैं और आगे में मेहनत कर रहे होते हैं और वहां परेशान हो रहे होते हैं। सर सब्जेक्ट इतना अच्छा डिजाइन है ना और इतना डेप्थ में पढ़ाया जाता है ना, मैं कहता हूं आप ग्रेजुएशन अच्छे से कर लो, सीए इंटरमीडिएट का एक सब्जेक्ट की कोचिंग लेने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी, सब कुछ पेपर में आ जाएगा। सारे के सारे छह सब्जेक्ट होते हैं, छह के छह सब्जेक्ट मिलेंगे आपको। मैं सीए की बात कर रहा हूं जिसको आप थोड़ा टफ मानते हो सबसे ज्यादा, ठीक है। बाकी यूजीसी नेट वगैरह जितने भी होते हैं, हम बाद में बात करेंगे करियर के ऊपर। तो ये हमारा ओवरऑल है। तो एक बार इसको कंक्लूड कर दे सर।
हमारे bcom या मैं ग्रेजुएशन की बात करूं तो सर हमारे सेमेस्टर कितने हैं total? Sir total semester number six है हमारे, ठीक है। पास कितने मार्क्स वाला होगा? एटलीस्ट आपको 40% नंबर चाहिए पास होने के लिए। अगर कोई बच्चा फेल हो जाता है तो वो पेपर आपका कैरी फॉरवर्ड किया जाएगा। सर एक सेमेस्टर में कितने पेपर होंगे? एक सेमेस्टर में 7 पेपर होंगे। सर पेपर कब कब होगा? 1, 3 और 5 का पेपर होता है सर दिसंबर के मंथ में, और 2, 4 और 6 का पेपर होता है सर कब होता है हमारा? जून जुलाई या मई जून, जो भी होता है, डिपेंड ऑन du, du के अकॉर्डिंगली वो ले लेते हैं। अब सर पेपर को थोड़ा सा और एक्सप्लेन करते हैं इतनी चीजों के बाद। जो आपके एग्जाम है ना, वो एग्जाम 2 पार्ट में लिए जाएंगे। सेमेस्टर 1 की बात करूं अगर, चलो मैं यही बता देता हूं, जो जितने भी एग्जाम है आपके 2 पार्ट में लिए जाएंगे। एक होगा आपका इंटरनल और एक होगा आपका प्रैक्टिकल पेपर, जो कि आप पेपर दोगे थ्योरेटिकल जैसे भी देते हैं। एक आपका होगा एग्जाम, ठीक है, ये 2 पेपर होने वाले हैं। इंटरनल जैसे असाइनमेंट होता है ना, असाइनमेंट को ही इंटरनल बोलते हैं, कुछ लोग असाइनमेंट बोलते हैं। ये आपका 20 marks, 10 marks, college to college depend करता है। एसओएल वालों बच्चों का भी इंटरनल होगा, नॉन कॉलेज वाले बच्चों का भी इंटरनल होगा, रेगुलर वालों का भी इंटरनल होगा, और उसके बिहाफ पे आपको मार्क्स मिलने वाला है। इसके बाद आपका ये थ्योरेटिकल एग्जाम होगा, जिसके लिए डेट शीट जो मैं बोल रहा हूँ ना, दिसंबर में एग्जाम होगा, दिसंबर में ये फाइनल रिटर्न पेपर जो आप पेपर पे दोगे। अब सर इंटरनल में क्या आता है? इंटरनल में कोई फाइल वगैरह नहीं बनानी है आपको। इंटरनल के अंदर भी पेपर होता है, एक स्मॉल सा पेपर लिया जाता है इंटरनली, जैसे आपके क्लासेस में यूटी वगैरह होते हैं, काइंड ऑफ सेम वैसा ही रहता है। तो ये इंटरनल सर दोनों में पास होना जरूरी है, ऐसा कुछ भी नहीं है कि दोनों में पास होना है, लेकिन मैं बोलूंगा कि अगर दोनों में पास हो गए तभी आपके अच्छे मार्क्स बन सकते हैं। आपके ऊपर सबसे बड़ा तलवार ये है कि आपको 50% तो लाना है, कि क्योंकि कोई भी आप कोर्स करना चाहते हो ना, अगर आपके 50% नहीं बनते हैं मार्क्स तो आप कोर्सेस नहीं कर सकते। आपका ग्रेजुएशन, bcom, बीए, बीएससी जो भी बच्चा हो पूरा बर्बाद हो जाता है उसका। उसके आगे फर्दर आप प्रोफेशनल कोर्स, एमकॉम, एमबीए कुछ भी नहीं कर सकते। तो टारगेट 50%, 50% किस में लाना है, ओवरऑल देखा जाता है पूरे 6 के 6 में। ठीक है सर, चलो ये भी पता चल गया इंटरनल पेपर होंगे। अब बात आती है सर, हमने तो सुना था कॉलेज 4 साल का हो गया। बिल्कुल 4 साल के बाद अब अगला आता है हमारा सेमेस्टर नंबर 7 और एक आता है सेमेस्टर नंबर 8। ये आपको ऑप्शन में दिया जाता है कि आपको करना चाहते हैं तो करिए, आपको एक एक्स्ट्रा सर्टिफिकेट, एक्स्ट्रा डिग्री दे दी जाएगी कि आपने 4 साल में कंप्लीट करे। कुछ बोलते हैं कि बीएड की डिग्री एक्स्ट्रा मिल जाएगी। अभी तक du ने कोई क्लैरिटी नहीं दी कि हम क्या देने वाले हैं, यानी एडवांस आपको दे दिया जाएगा, पीजी आपका शॉर्ट फॉर्म में हो जाएगा इन शॉर्ट। तो वो 4 साल आप यहाँ पे और दो स-, दो सेमेस्टर और कंटिन्यू आपके पास ऑप्शन खुल जाता है पास होने के बाद, तो कर सकते हैं। तो मैं मान के चलता हूँ कि 100 में से 95% बच्चे ये ऑप्ट ही नहीं करते, कोई 5% ऑप्ट करते होंगे, बाकी सभी बच्चे इसी के ऊपर सारा का सारा डिपेंड रहते हैं। तो मैंने आपको होपफुली टोटल का टोटल du का प्रोसीजर मैंने समझाने का कोशिश किया है आपका।
हमारे इस चैनल पे सारा du से रिलेटेड कंटेंट अवेलेबल होता है, du से रिलेटेड और स्पेशली bcom से रिलेटेड, bcom के सारे सिलेबस कराए जाते हैं। तो इस चैनल पे बिल्कुल प्रैक्टिकल और हमारे मार्केट के अंदर टेन ईयर भी अवेलेबल है, उसके हिसाब से भी आप जाओगे धीरे धीरे, अभी सेमेस्टर वन है, आगे पढ़ोगे, ठीक है ना। कोई भी दिक्कत हो, कोई भी क्वेरी हो, मैं नीचे WhatsApp नंबर दे रहा हूँ, आप वहाँ पूछ सकते हैं जाके, आपको उसका सोल्यूशन जरूर मिलेगा, ठीक है। अभी हमने सेमेस्टर वन के सारे क्लासेस भी स्टार्ट कर दिए, एफए हो गया है, बिजनेस लॉ हो चुका है, बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन मैनेजमेंट होगी अभी। तो जिन बच्चों को लाइव क्लासेस लेनी है लाइव ले सकते हैं, जिन बच्चों को यूट्यूब पे भी रिकॉर्डेड क्लास आएंगी आप चैनल पे बने रहिए, सब्सक्राइब करिए, आपको सारी चीजें समझ में आ जाएगा। तो होपफुली वीडियो थोड़ी लंबी हो गई है, लेकिन थोड़ी आपको हेल्प मिल रही होगी कि du का पूरा जंजाल क्या है। तो उसके अकॉर्डिंगली हम पूरा का पूरा du का एक स्ट्रक्चर समझेंगे कि एक्चुअल में du किस तरीके से काम करने वाला है आपके साथ पूरा। तो इसी तरीके से मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर। नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा इसी से आगे एडवांस हम ये लेके आएंगे कि रेगुलर कॉलेज से sol या sol से रेगुलर में कैसे ट्रांसफर होगा। तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में इसी तरीके से।